आप सभी के मन में यह सवाल तो ज़रूर आता होगा कि आखिर बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ऐसा क्यों कहा था कि मुझे पढ़े लिखे लोगों ने ही धोखा दिया है। ऐसा ही एक पत्रकार के मन में यह सवाल था कि आखिर बाबा साहेब ने ऐसा क्यों कहा था। तो पत्रकार के सवाल का उत्तर बोधाचार्य शांति स्वरूप बोध जी ने बड़े ही उत्साह से कुछ इस प्रकार दिया। बोधाचार्य शांति स्वरूप बोध जी ने कहा, जो प्रश्न साक्षात्कार के दौरान पत्रकार ने उनसे पूछा था, वह बड़ा सटीक और बहुत ही बार मेरे मन में आता था कि इस पर कुछ बात होनी चाहिए। उसकी वजह यह थी कि जब कार्यक्रमों में आयोजन होते हैं, कार्यक्रम होते हैं और कोई वक्ता अपने मुँह से यह बोल देता है कि बाबा साहेब ने यह कहा था, मुझे पढ़े लिखे लोगों ने धोखा दिया, तो इसके बाद कुछ लोगों को नाराज़गी व्यक्त करते देखा जाता था। लोग वक्ता से कुतर्क करते थे। जो लोग यह समझते हैं कि हम पढ़े लिखे हैं, हम नौकरी करते हैं, हम बड़े अधिकारी हैं, तो यह हमको कहा जा रहा है, जबकि उनमें किसी का नाम लेकर बाबा साहब ने नहीं कहा था, मगर जो कहा था उसकी पृष्ठभूमि अपने बच्चों को नहीं बताएंगे। तो इसी तरीके की उहापोहा समाज में बनी रहेगी। आओ हम बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के जीवन में पदार्पण करते हैं और पाते हैं कि 1944 के आसपास बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर एक चीज़ से बहुत व्यथित थे, बहुत परेशान थे। वह चिंतित रहते थे क्योंकि कारण यह था कि जब कोई स्वर्ण समाज की महिला गर्भवती होती थी तो उसकी नज़र सीधी जज की कुर्सी पर जाती थी कि खाली तो नहीं है, अगर यह खाली है तो मैं अपने बेटे को इस पर बिठाने का प्रबंध करूँगी। मगर हमारा जो बहुजन समाज था, वंचित समाज था, जो अछूत समाज था, उसके यहाँ कोई बहन बेटी गर्भवती होती थी तो वह देखती थी कि कॉरपोरेशन में कहीं कोई झाड़ू लगाने की सीट खाली है या नहीं। तो यह चीज़ें बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को बहुत व्यथित कर रही थी।
सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल Samta Awaaz TV को, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए।